पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अक्सर जब जब राजनीति की चर्चा होती है तो Bihar के दो नाम सबसे ऊपर आते हैं और वो नाम हैं जो दोनों ही अभी जीवित हैं, नीतीश कुमार और लालू प्रसाद। खास करके अगर नीतीश कुमार की बात करें तो नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद को भी पीछे छोड़ दिया है और ये बात कहना इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि लालू प्रसाद ने दावा किया था जब 1990 में वो सत्ता में आए थे तो उन्होंने दावा किया था कि 20 साल से पहले वो सत्ता नहीं छोड़ेंगे, लेकिन नीतीश कुमार का साथ छूटते ही उनका ये दावा भी फेल कर गया और नीतीश कुमार ने कहीं ना कहीं एक ऐसा दाव खेला कि वो लालू प्रसाद से अधिक 18वें वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं Bihar की सत्ता पर, और जो लालू प्रसाद ने दावा किया था उसे पूरा करने की दिशा में नीतीश कुमार आगे बढ़ चुके हैं। 20 साल पूरा करने के बाद नीतीश कुमार क्या करेंगे ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन 2024 के चुनाव से पहले ऐसा दाव नीतीश कुमार ने खेल दिया है कि दोनों ही खेमे के जो नेता हैं, जो थिंक टैंक हैं, वो नीतीश कुमार को अपनी गोद में लेने के लिए मजबूर हैं। ये है नीतीश कुमार का दाव, या कहा जाए तो ये है नीतीश मॉडल, जिसको कहीं ना कहीं नीतीश मैजिक से जोड़ करके देखा जा सकता है। नीतीश कुमार ने पहले तो जातीय गणना का करा करके और दूसरी बार उन्होंने एक और दाव खेल दिया आरक्षण को बढ़ा करके। इन दोनों ही दाव में कोई भी नीतीश कुमार को पीछे करने वाला या नीतीश कुमार को किसी भी तरह से रोकने वाला नहीं था, कोई विरोध करने वाला नहीं था। न्यायालय में मामला गया भी, लेकिन उसका असर कुछ नहीं हुआ। नीतीश कुमार ने एक बड़ा दाव जातीय गणना के रिपोर्ट को सदन के पटल पर रख करके छोड़ दिया है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी सहित जितनी भी पार्टियां हैं इस आरक्षण का और नीतीश कुमार के जातीय गणना का सपोर्ट में उतर गई हैं। जातीय गणना की रिपोर्ट आने के बाद आरक्षण का जो आकार है वो बड़ा करने, आरक्षण को बढ़ाने की जो नीतीश कुमार की पहल थी उस पर सभी ने अपनी हामी भर दी है। अब नीतीश कुमार ने आरक्षण को 75% करने का प्रस्ताव रखा है, लेकिन इससे भी बड़ा दाव नीतीश कुमार ने खेल दिया है। नीतीश कुमार का अगला दाव है जिसमें नीतीश मॉडल और नीतीश मैजिक आप कह सकते हैं, जो कहीं ना कहीं चारों खाने चित करता है। आने वाले 2024 और 25 के चुनाव में नीतीश कुमार का विरोध करने वाले या नीतीश कुमार को कमतर आंकने वाले लोगों का, पार्टियों का। यहाँ तक कि नीतीश कुमार ने जहाँ 75% आरक्षण देने का प्रस्ताव अपने मंत्रिमंडल से पास करा लिया है, वहीं ऐसे लोगों को जो गरीबी रेखा से नीचे हैं दो-दो लाख रुपए देने का भी ऐलान कर दिया है। और इतना ही नहीं, आपको बता दें कि जाति आधारित गणना की आर्थिक सर्वे रिपोर्ट जारी करने के बाद <clears throat> राज्य सरकार ने 6000 तक आय वाले चौरानवे लाख से अधिक परिवारों को स्वरोजगार के लिए दो दो लाख रुपए देने की घोषणा की है। वहीं राज्य सरकार ने सड़सठ हजार से अधिक भूमिहीन परिवारों को जमीन के लिए प्रति परिवार साठ हजार के बदले एक लाख रुपए देने और एक लाख बीस हजार रुपये मकान बनाने के लिए देने का प्रस्ताव रखा है। अब ये दोनों ही प्रस्ताव नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं बहुत आगे लेकर के जाते हैं और इस पूरी रिपोर्ट में जो बातें सामने नजर आई हैं उसको लेकर के लोगों में अब नीतीश कुमार के प्रति एक बार फिर से क्रेज जो है उपजता शुरू शुरू हो गया है। आरक्षण का दायरा बढ़ाने का प्रस्ताव उन्होंने तो रख दिया है, अब आगे क्या होगा ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि मॉडल जो नीतीश का है वो कहीं ना कहीं राजनीति में अपना मैजिक दिखाता रहा है। इन सारी बातों को लेकर के ईडब्ल्यूएस के 10% आरक्षण पर भी नीतीश कुमार ने अपनी स्वीकारोक्ति पहले भी दी थी, एक बार फिर से दिया है। इसके साथ साथ आरक्षण पहले से जारी है, उस आरक्षण को बढ़ाने की बात की गई है। इसके अनुरूप हमने आपको बताया था कि आरक्षण का दायरा जो है वो 15% बढ़ करके जो अभी वर्तमान में 60% है वो 75% हो जाएगा। ये सारी बातें कर ली गई है। और कुछ शिक्षा को लेकर के, अन्य चीज़ों को लेकर के आपको याद होगा कि नीतीश कुमार ने अपने अभिभाषण के दौरान बहुत सारी बातों का जिक्र किया था। उसमें उन्होंने सबसे बड़ा जो जिक्र किया था वो था गरीबों को मुख्य धारा में लाना, और ये दो दो लाख का जो पंच है ये कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को एक बार फिर से मैजिक कहीं काम करना शुरू कर जाएगा। आने वाले चुनाव में ये देखना दिलचस्प होगा कि नीतीश कुमार किस तरह से इस ऊंट को अपने पाले में पलटते हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। अगली खबर में जल्द।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।